Hello friends, welcome back to my channel. तो आप सभी का मेरे channel doctor Indra on duty पे मोस्ट वेलकम है। और आज जिस टॉपिक पे मैं बात कर रही हूँ, ये स्पेशली मैं उन लोगों के लिए बात कर रही हूँ जो एजुकेटेड हैं, वेल एजुकेटेड हैं, जिन्होंने मास्टर्स तक किया है, ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है। स्टिल जब उनकी हेल्थ पे बात आती है तो वो एक तरीके से अनएजुकेटेड या ना समझ लोगों की तरह बिहेव भी कर लेते हैं। और ये मैं क्यों बता रही हूँ, इसका एक रीज़न है कि मेरी जो सिस्टर है, ए, मेरी एक सिस्टर है जो दिल्ली में है और उसने मुझे कॉल करके ये पूछा कि मेरी तबीयत दो तीन दिन से ख़राब हो रही है, मुझे बुखार हो रहा है, उस बुखार के अंदर मुझे शाम होते होते बहुत ज़्यादा ठंड लग के बुखार आने लग जाता है और हेडेक होने लगता है। जब उसने मुझे ये सब चीज़ें बताई तो मैंने उसे सजेस्ट किया है कि या तो वह वहाँ के किसी doctor को कंसल्ट कर ले, अदरवाइज़ वो एक लैब टेस्ट ज़रूर करवाए। अब वो चाहेगी तो मैं यहाँ से लिख के उसको प्रिस्क्रिप्शन दे दूँगी और वहाँ से वो टेस्ट करवा ले। फिर उसने जब, क्योंकि वो बिल्डिंग में, जिस बिल्डिंग में रहती थी, उनके साथ जो महिलाएं थी उनके साथ भी डिस्कस किया उन्होंने, क्योंकि फ्रेंड्स तो हो ही जाते हैं ऑफकोर्स, तो उससे बात की तो उन्होंने बताया कि एक यहाँ नियर बाई में doctor हैं जो कि हमारे बच्चों को भी सेम ऐसी कंडीशन जब हुई थी तो हमने उन्हें दिखाया और वो बिल्कुल ठीक हो गए। तो ये जब बोला उसको तो उसने उस doctor को जाके दिखाया। उन doctor ने उसके ऑफ कोर्स टेस्ट लिखा, टेस्ट के अंदर सीबीसी, टाइफाइड ये सब करवाया और उसको एंटीबायोटिक्स और जो भी बुखार की दवाई वगैरह देनी होती है वो दे के उसको भेज दिया। After four five to six days मैंने उसे कॉल बैक किया और पूछा कि अब उसकी तबीयत कैसी है। उसने वो जब रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर की तो मैंने उसे बताया कि उसे माइल्ड टाइफाइड है, मतलब थोड़ा टाइफाइड का असर है उसके ऊपर और बाकी उसकी रिपोर्ट्स ठीक है, तो टाइफाइड का ट्रीटमेंट होना ज़रूरी है। तो doctor ने क्योंकि उसको टैबलेट्स लिखी थी तो ठीक है, टाइफाइड जो होता है एलोपैथिक में जब टैबलेट्स एंटीबायोटिक्स देते हैं तो टैबलेट से ये थोड़ा टाइम लेता है, पंद्रह एक दिन ले लेता है ठीक होने में। मैंने उसे समझाया और किस तरीके से क्या डाइट लेनी है उसको, ये सब समझाया, क्योंकि ये आंत का बुखार होता है तो आपको क्या क्या खाना चाहिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है टाइफाइड के अंदर। तो वो सब मैंने उसे समझा दिया और मैंने बोला एक बार जब बुखार टूट जाए अच्छे से तो मुझे बताना। उसने को जब मैंने वापस कॉल बैक की थी पाँच छः दिन के बाद, तो उसने बताया कि उसको सेम वही कंडीशन रह रही है, कोई भी असर नहीं हुआ है। तो मैंने उसे बोला कि एक बार वापस से आप उस doctor के पास जाओ और उनसे बात करो। जब वो उस doctor के पास गई, उनको बताया कि मेरे को इस मेडिसिन से इतना कोई असर हुआ नहीं है, तो क्या करना चाहिए। और ये सुन के जब उसने मुझे बताया कि doctor ने क्या बोला है उसे सुन के मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। doctor ने बोला कि मुझे आपकी कंडीशन नहीं समझ में आ रही है कि आपके क्या हो रहा है, आपकी क्या प्रॉब्लम है, तो आप एक फला फला doctor का और डिटेल उसने दी और बोला कि इनको जाके दिखाए। वो मेरे से सजेस्ट किया, उसने मुझे कॉल बैक की। उसका ये एक अच्छा पॉइंट है कि वो हमेशा मेरे साथ शेयर करती है, मुझे बताती है कि वो किस doctor के पास जा रही है या क्या उसके साथ हो रहा है, वो सब शेयर करती है। तो उसने मुझे बताया कि doctor ने तो मुझे अब ये बोल दिया है कि उसे समझ ही नहीं आ रहा है कि मेरे साथ क्या दिक्कत है, और वो ये कह रहे हैं कि आपकी प्लेटलेट्स कम हैं, जबकि आप देखेंगे उसकी रिपोर्ट में तो प्लेटलेट नॉर्मल है, कोई कम नहीं है, और टाइफाइड को लेके उसने कोई जिक्र ही नहीं किया, जबकि उसके माइल्ड टाइफाइड आया है एज़ पर रिपोर्ट्स। जब उसने मुझे ये बताया कि doctor ने मुझे ये बोला है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि आपकी अब साथ में दिक्कत क्या हो रही है, तो आप फला doctor के पास जाइए, तो मेरे माइंड क्लिक किया कि यार doctor ऐसे कैसे बोल सकते हैं कि मुझे समझ में नहीं आया, जबकि रिपोर्ट्स मैंने भी देखी है, उसके माइल्ड टाइफाइड आ रहा है, और ये बोलना कि मुझे समझ नहीं आ रहा है, मुझे भी बहुत अजीब सा लगा। मैंने उसको बोला, उससे पहले जब उसने मुझे मेडिसिन्स भेजी तो, तो, तो एक प्लेन मुझे पेपर पे वो सिर्फ मेडिसिन की पिक्चर उसने लेके भेजी। फिर मुझे यूँ क्लिक हुआ कि नहीं यार ऐसे कैसे किसी doctor ने बोला। मैंने उसे बोला तुम मुझे उसका डिटेल भेजो जिस doctor के बारे में उन्होंने बताया है, प्लस कौन से doctor के पास तुमने, तुम गई हो, क्योंकि आपको पता है कि ये बहुत ज़्यादा कॉमन है विलेजेस में, तो बहुत ही गाँव में आप देखेंगे तो जिन्हें छोला झोला छाप doctor बोला जाता है वो बहुत है, और मतलब लोग अपनी हेल्थ को इतना लाइट ले रहे हैं, इतना हल्का लेते हैं कि वो ये देखते ही नहीं कि फला फला doctor है भी या नहीं, उस doctor ने क्या डिग्री की है नहीं की है, और वो रजिस्टर्ड है भी या नहीं। वो सिर्फ जाते हैं, doctor ने उसको इतना बिलीव है उनका मतलब इस पेशे के साथ, और मुझे भी है कि जब आपका इतना बिलीव है उस पेशे के साथ तो Doctors के लिए भी मेरा ये है कि आप प्लीज़ उनके साथ खिलवाड़ ना करें। आप उनको ये एटलीस्ट बताएं कि हम इतना ही ट्रीटमेंट कर सकते हैं और आपकी दिक्कत अगर ये समझ में नहीं आ रही है तो जस्ट because कि वो आपके पास आए हैं, आपको उनको कुछ दवाई लिखनी ही पड़ेगी या आप उनको कोई टेस्ट लिखना ही पड़ेगा, तो ये सब नहीं होता है। अगर आप चाहोगे, आपको नहीं समझ में आ रहा है फर्स्ट विजिट में, आप उसी टाइम बोल दो कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है आपके साथ क्या स्थिति है, और आप इस doctor के पास जा सकते हो। रिकमेंडेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेकंड ओपिनियन सब लेते हैं, मैं भी लेती हूँ। अगर मुझे कुछ नहीं समझ में आता मैं अपने सीनियर्स के साथ लेती हूँ, हम फ्रेंड्स आपस में पूछते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये चीज़ बोला तो मुझे बहुत अजीब क्लिक हुआ। और वो दिल्ली सिटी, दिल्ली का केस है। मैंने उसको बोला कि तुम मुझे इसका फुल प्रिस्क्रिप्शन भेजो doctor का।
और मैंने उससे क्लियर पूछा कि भाई तुमने देखा उनकी क्लिनिक कैसी थी, उनकी क्लिनिक के बाहर कोई नेम प्लेट भी था या नहीं, क्योंकि मार्केट में ऑफकोर्स ठीक है घर पे होता है तो कोई ज़रूरी नहीं है, बट मार्केट में तो है, तो अगर उन्होंने कुछ तो लगाया होगा, क्या है, कहीं ये कोई और नर्सिंग स्टाफ वगैरह या अदर कोई ऐसे तो नहीं है। जब उसने मुझे भेजा तो उसमें लिखा हुआ था बी ए एम एस, यानी कि वो एक आयुर्वेदिक doctor से मिली थी। मिलो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी पैथी से आप ट्रीटमेंट लो, होम्योपैथी से लो, एलोपैथी से लो, आयुर्वेदिक से लो, कहीं से भी ट्रीटमेंट लो, बट आयुर्वेदिक doctor ने उसको एलोपैथिक दवाई लिखी, मुझे उस चीज़ से प्रॉब्लम है। मैं ये कह रही हूँ कि अगर आप एलोपैथी के doctor नहीं हैं, आयुर्वेदिक doctor हैं, आप एक बार तो पेशेंट को बोलिए कि भाई मैं आयुर्वेद का doctor हूँ, मैं आपको आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट दे सकता हूँ, आपको एलोपैथी लेना है तो फला फला doctor के पास चले जाएं। उन्होंने एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिखा, मैं भी लिख सकती हूँ, मुझे भी पता है एलोपैथी में क्या ट्रीटमेंट चलता है क्या नहीं चलता है, बट मैं कभी ऐसा नहीं करती क्योंकि एक तो मेरा बिलीव बहुत है होम्योपैथी के ऊपर, दूसरा मुझे जिस चीज़ का बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं हो, है ना, पता सब कुछ है, क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, क्या ट्रीटमेंट चलना है, सब कुछ है, बट वो मेरा प्रोफेशन नहीं है, तो why I will enter on that. मुझे मेरी पैथी पे इतना भरोसा है, इसलिए मैं उस पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करती हूँ। उन्होंने एक तो आयुर्वेदिक doctor, एलोपैथिक मेडिसिन लिख दिया आपने, फिर आप doctor पेशेंट को ये बोल रहे हो कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा है आपके साथ हुआ हो क्या रहा है, और उसके बाद आप उनको रिकमेंड करते हो ऐसे स्पेशलिस्ट के पास जो कि थायराइड और शुगर, थायराइड, बीपी का स्पेशलिस्ट है, है ना। तो इट्स ओके, फिजिशियन हो, उनके पास जाओ, चलता है। लेकिन मुझे ये चीज़ ही समझ नहीं आई। मैंने उस पर मैंने सबसे पहले तो अपनी सिस्टर को ही फ़ोन पे डांट लगाई। मैंने कहा तू यार इतनी पढ़ी लिखी, इतनी एजुकेटेड, और तूने ये बेवकूफ़ी करी कि तू गई है आयुर्वेदिक doctor के पास और वो तुझे एलोपैथी लिख रहा है, उसके बाद भी तू ये नहीं सोच रही कि वो उन्होंने ऐसा क्यों लिखा, मैं उनसे क्वेश्चन करूं, और अगर वो आयुर्वेदिक doctor है तो इतना तो यार तुम्हें भी पता है कि आयुर्वेद, होम्योपैथ, एलोपैथी सबकी अलग अलग दवाइयाँ हैं, अलग अलग सब कुछ ट्रीटमेंट होता है। तो उसने कहा कि यार मैंने तो बिल्कुल सोचा ही नहीं, मुझे तो आंटी जी ने कहा कि हमारे बच्चों को हम वहीं से दिलाते हैं, उनकी लग जाती है, उनका अच्छा होता है। अब प्रॉब्लम यही है, doctor का जो पेशा है वो आप कितना भी पब्लिसिटी कर लें, यानी सोशल मीडिया पे या कैसे भी कर लें, लेकिन doctor एक ऐसा पेशा है जिसमें माउथ पब्लिसिटी सबसे ज़्यादा आपकी सक्सेस करती है उस doctor को। आपने एक बार ट्रीटमेंट लिया, वो ठीक हो गया, तो आप जब भी अब किसी से उस मतलब जो ठीक हुआ है उस पेशेंट से पूछोगे तो वो डेफिनेटली उसी doctor को रिकमेंड करेगा कि मैंने इसकी दवाई ली, मैं ठीक हो गया। लेकिन ये doctor भी कहीं ना कहीं आपके साथ चीटिंग कर रहे हैं कि आपका प्रोफेशन कुछ और है, आप दवाइयाँ वो दे रहे हैं, बाई चांस अगर ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट हो जाए इन दवाइयों से तो आप कहाँ मतलब दिखाओगे, क्या करोगे? उस पेशेंट की पूरी लाइफ के साथ आपने खिलवाड़ कर लिया और गलती इसमें पेशेंट की भी है, बिना सोचे समझे, बिना उसकी डिग्री जाने, बिना उसके बारे में डिटेल लिए आप सीधा उन doctor के पास चले गए और जो ट्रीटमेंट उन्होंने दिया, बी एम एस तो यू वेरी वेल नोन, मेरी सिस्टर को मैंने बोला तुम्हें भी पता है कि ये कौन से doctor थे, तो तुमने एक बार भी क्वेश्चन नहीं किया कि सर आप मुझे ये वाली दवाई क्यों लिख रहे हैं, आप आयुर्वेद है तो मुझे आयुर्वेदिक भी देंगे तो इट्स ओके मैं ले लूँगी, लेकिन आप मुझे एलोपैथिक दवाई ले रहे हैं ये तो पूछती। तो वो बोली कि यार मैंने देखा ही नहीं, मैंने ये सब कुछ इतना गौर नहीं किया, मुझे आंटी जी ने बोला इसलिए मैं चली गई, लेकिन यार अभी मेरे कोई भी दीदी फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है। वो ठीक है आपको दिक्कत नहीं हुई, बट टाइफाइड you know अगर ये बढ़ गया तो कितना उसके लिए प्रॉब्लम कर सकता है। फिर मैंने उसने मुझे बताया कि इस doctor को फला फला को रिकमेंड किया है तो मैं क्या करूँ। मैंने उसको क्लियरली बोला आगे से तुम जब भी जाओ एटलीस्ट अपने, तुम तो पढ़े लिखे हो, जो अनपढ़ है ना वो भी डायरेक्ट उन्हीं Doctors के पास जाते हैं। मैं मैंने देखा है कि जो पढ़े लिखे हैं वो अनपढ़ से भी ज़्यादा अनपढ़ वाला काम करते हैं। जो अनपढ़ लोग होते हैं वो सीधा हॉस्पिटल में जाएंगे, किसी के कहने से इधर उधर नहीं जाते हैं, doctor के पास जाते हैं, उनसे ट्रीटमेंट लेते हैं। उनको भी पता है कि हमें कौन सी देशी दवाई मिल रही है कि विदेशी दवाई मिल रही है कि क्या दवाई मिल रही है। और तुम लोग पढ़ लिख के सिर्फ इतना कि उन्होंने कह दिया इसलिए मैं चली गई हूँ, मैंने दिखा लिया और मैंने ले लिया, मेरा असर नहीं हो रहा है तो वापस, तो ये चीज़ प्रॉब्लम कर रही है और ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। आप पढ़े लिखे हैं, एक बार एटलीस्ट देख लें। मैं ये नहीं कहती कि आयुर्वेदिक में इसका ट्रीटमेंट नहीं है, होम्योपैथी में नहीं है, सब जगह पे है और अच्छा ट्रीटमेंट है, लेकिन जो doctor जिस पैथी का एटलीस्ट वो प्रिस्क्राइब करे। आज देखें तो कहीं ना कहीं Doctors अपना ट्रस्ट ही खो रहे हैं उन पेशेंट्स के ऊपर। और ऐसे केसेस मैंने दिल्ली में जब मुझे ऑनलाइन कंसल्टेंसी में मिलते हैं, बहुत केसेस देखे हैं दिल्ली के अंदर जहाँ ये बोला जाता है कि ये doctor ने ट्रीटमेंट दिया और उस तो असर नहीं हुआ, या फिर doctor जब ट्रीटमेंट कर रहा है, यूपी दिल्ली में बहुत है, तो वो एकदम लॉन्ग खींचे जा रहे हैं, उसको बढ़ाए बढ़ाए जा रहे हैं, उसका ट्रीटमेंट नहीं, नहीं हो रहा, मतलब क्योर नहीं हो रही वो बीमारी। मुझे समझ में नहीं आ रहा भाई क्योर क्यों नहीं हो रही, कुछ तो रीज़न होते हैं। तो कई बार मैं देखती हूँ कि कोई जी एन एम होता है स्टाफ, वो doctor बने हुए हैं। कई बार मैंने देखा है कि जैसे ये B M S, B H M S वगैरह भी इस तरीके से करते हैं। मुझे उनसे भी प्रॉब्लम है जो B M S, B H M S हैं। आप अपनी पैथी को इतना भी मतलब नीचा ना समझें कि आपको लगे नहीं यार इससे तो कुछ नहीं होना और हम एलोपैथिक ट्रीटमेंट करते हैं, इससे आप अपना और अपने पेशेंट का नुकसान कर रहे हैं। एक तो आप अगर वो ट्रीटमेंट करेंगे कभी आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा जो आपकी पैथी यूज़ करने से आपके अंदर रहेगा।
दूसरा, और ना आपको बिलीव होगा कि आपकी पैथी कुछ वर्क कर सकती है। दूसरा, आपका पेशेंट एक बार अगर उसने जान लिया कि वो doctor ऐसा है लेकिन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट उसका एलोपैथी का है, तो वो उसका ट्रस्ट आपके लिए और इवन जिसने उसे बताया है उसका भी टूटेगा। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं doctor से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो अपनी पैथी का ही ट्रीटमेंट करें। मैं पेशेंट से बोलूँगी कि आप पढ़े लिखे हैं, एटलीस्ट थोड़ा सा देखें कि कौन सा doctor है, किस जगह पे आप जा रहे हैं, क्या है, ये सब लेना चाहिए। तो मुझे ये जब मेरी सिस्टर ने बताया मुझे बहुत गुस्सा आया उस पर भी और उन पे भी गुस्सा आया जो इस तरीके से Doctors कर रहे हैं। तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों के साथ ये पॉइंट शेयर करूं। आप भी ये ध्यान रखिए इन फ्यूचर जो ट्रीटमेंट आपको लेना है उसी doctor के स्पेशलिस्ट के पास आप जाएं और ट्रीटमेंट लें। ऐसा नहीं है कि आयुर्वेद होम्योपैथ में इलाज नहीं है। मैं as being a homeopath I am very fully confident. बहुत ही ऐसे ऐसे केसेस हैं जो एलोपैथी में दे आर ऑल्सो सेड कि इसका कोई इलाज नहीं है, वो हमने इलाज किया है। बट मेरा यही है एलोपैथी ट्रीटमेंट के मैं एलोपैथी का सारा कुछ देखती हूँ और हॉस्पिटल जो हमारी है उसमें एलोपैथी होम्योपैथी दोनों हैं। एलोपैथी के सारा हम लोग देखते हैं, बट कभी हम लोग इस तरीके से नहीं करते हैं। तो आगे से आप भी ध्यान रखिएगा, इस तरीके से ना हो। नहीं समझ में आता मना कर दीजिए, बट इस तरीके से खिलवाड़ ना करें। पेशेंट भी अलर्ट रहें कि आप अपना ट्रीटमेंट कैसे और क्या करवा रहे हैं उसके बारे में जानकारी रखें। सो आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। तो मेरा वीडियो पसंद आया है तो please do like share and comment. और मेरे इस वीडियो को मैं चाहूँगी आप शेयर ज़रूर करें ताकि ये अवेयरनेस हर पेशेंट को, हर एक पर्सन को मिल सके, है ना। तो so please do like share comment my videos and don't forget to subscribe my YouTube channel, that is doctor Indra on duty. Bye bye, stay healthy, stay safe, take care.